जब World War II पूरा खत्म हो गया था तो ब्रिटेन के प्राइम मिनिस्टर विंस्टन चर्चिल ने कहा था कि पूरे World War II में जिस एक बात को लेके उसको सबसे ज़्यादा डर लगा, वो था U-boats Germany की सबमरीन से। उसने ये तक कहा था कि जब बैटल ऑफ़ ब्रिटेन हो रहा था ना, जब जर्मनी की लुफ्टवाफे उनकी एयरफोर्स आके बॉम्ब्स गिरा रही थी यहाँ पे, और ऐसा लग रहा था कि अब इनकी एयरफोर्स रॉयल एयरफोर्स खराब हो जाएगी, तबाह हो जाएगी, और ये लोग अंदर आ जाएँगे, जर्मनी लोग इन्वेड कर देंगे ब्रिटेन को। उस टाइम भी उसको उतना डर नहीं लगा जितना डर उसको तब लग रहा था कि ये U-boats आके रॉयल नेवी को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देंगे। विंस्टन चर्चिल को U-बोट से डर इसलिए इतना लग रहा था क्योंकि एक पॉइंट पे ऐसी हालत हो गई थी कि ऐसा लग रहा था कि ब्रिटेन को जर्मनी हरा देंगे बिना एक भी सोल्जर ब्रिटेन में भेजे। सिर्फ़ और सिर्फ़ ब्रिटेन की जो नेवी है, उसको एक बार हरा दिया, उनको एक बार कमज़ोर कर दिया तो फिर ब्रिटेन के पास जो पूरे देशों से, उनके अंपायर से, ब्रिटिश अंपायर से और उसके जो Allies हैं, स्पेशली अमेरिका, वहाँ से जो इतनी हेल्प आ रही है, खाने पीने का सामान, रॉ मटेरियल आ रहा है, वो सब नहीं आ पाएगा और फिर इस तरह से ब्रिटेन अपने घुटनों पे आ जाएगा। तो बिना एक भी जर्मन सोल्जर वहाँ पे गए, ब्रिटेन को हराया जा सकता था। इसी वजह से चर्चिल इतना डरता था U-बोट के थ्रेट से। तो आज इस एपिसोड में जो मेरी इस पूरी World War II की जो एक सीरीज़ है, World War II from beginning to end, उस सीरीज़ का ये एपिसोड 60 है। इसमें हम बात करेंगे The Battle of Atlantic के बारे में। ये पूरे World War II का सबसे लंबा एक सिंगल बैटल था और आप समझिए कि लगभग पाँच साल से ज़्यादा ये बैटल चला था। जब World War II स्टार्ट हुआ था 1939 में, तब से ही ये स्टार्ट हो गया था और 1945 तक जाके खत्म हुआ था। कहानी शुरू होती है World War वन से। जर्मनी की U-boats पहली बार इतनी घातक साबित हुई थी World War वन में ही, और जब ये इंट्रोड्यूस हुई थी नेवल वॉरफेयर में, तब allied commanders, naval commanders U-boats को सीरियसली लेते नहीं थे। बट जब U-boats ने अपना कहर बरपाना शुरू किया, उन्होंने एक के बाद एक शिप्स को डुबाना शुरू किया, तब धीरे धीरे करके एलाइड कमांडर्स को पता चला कि भाई U-बोट का जो थ्रेट है बहुत ही खतरनाक है और इसके साथ उनको डील करना पड़ेगा। एलाइड नेवी इस बात को अच्छे से समझ गई थी कि अगर उनको अमेरिका से हेल्प चाहिए, उनको अपने अंपायर से सामान मंगवाना है ब्रिटेन में, तो उनको इंश्योर करना है कि उनकी कोई भी मर्चेंट शिप जो है, सिविलियन शिप, वो अकेले ना चले, उनके साथ एक पूरा कॉन्वॉय चले। कॉन्वॉय मतलब बहुत सारी शिप्स एक साथ चलती हैं जिसमें कुछ मर्चेंट शिप्स रहेंगी और उनके आसपास रहेंगी डिस्ट्रॉयर शिप्स, मतलब ऐसी शिप जो आपके प्रोटेक्शन के लिए चल रही है और अगर U-बोट दिखाई पड़ी तो U-बोट को उनको पीछा करके उनको सिंक करते थे। जर्मनी की जो सबमरीन्स होती हैं उनको U-boats कहते हैं। तो शुरुआत में तो World War वन के U-boats के साथ डील करने का, उनसे टक्कर लेने का कोई तरीका ही नहीं था एलाइड लोगों के पास। तो ये जो U-boats हैं वो पानी के ऊपर आती थी, फायर करती थी और तुरंत पानी के नीचे वापस। तो एलाइड लोगों के पास कोई तरीका ही नहीं था कि इनसे डील कैसे किया जाए। बट फाइनली फिर ब्रिटेन में डेप्थ चार्ज का इन्वेंशन हुआ, जो एक रॉयल इंजीनियर था ब्रिटिश नेवी का, उसने एक ऐसी डिवाइस बनाई जो अगर आप पानी में छोड़ दो तो एक एक गहराई पे जाके वो डिवाइस एक्सप्लोड हो जाती है। तो ये जो डेप्थ चार्ज था, इस इन्वेंशन के साथ फाइनली फिर U-boats को रोका जाने लगा।
डेप्थ चार्ज की खोज कैसे हुई थी और किस तरह से पहली बार इसको प्रैक्टिस में लाया गया था, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो जब जर्मन्स ने देखा कि यार ये तो डेप्थ चार्ज गिरा गिरा के हमारी सबमरीन डुबा रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि चलो World War वन तो वो लोग हार गए थे, बट वो जानते थे World War II में कि इनके पास अब डेप्थ चार्जेस हैं और इसी से हमको डुबाने की कोशिश करेंगे। तो अब इस थ्रेट के साथ कैसे निपटा जाए, ये जर्मनी के कमांडर सोच रहे थे। तो जर्मनी का एक बहुत बहुत बड़ा ऑफिसर था, उसका नाम था कार्ल डोनिट्स, जो जर्मनी की World War II में उनकी जो पूरी यू बोट की जो फ्लीट थी उसका कमांडर था, और उसने एक नई तरह की टेक्निक को, एक नई तरह की स्ट्रैटेजी को जन्म दिया। इसका नाम था wolf pack. Wolf pack strategy actually wolves के ऊपर आधारित थी। तो जंगलों में क्या होता है, जब भेड़िए उनको किसी जानवरों पर हमला करना होता है तो वो एक साथ हमला करते हैं, एक अकेला अकेला भेड़िया नहीं, कुछ बहुत सारे मिलके, तो उनका एक वुल्फ पैक बन जाता है। वही चीज इन्होंने नेवल वॉरफेयर में इंट्रोड्यूस की कार्ल डोनिट्स ने। उसने क्या बोला कि ठीक है, एलाइड लोग क्या कर रहे हैं, उनकी जो मर्चेंट शिप्स है उनको प्रोटेक्ट करने के लिए वो बहुत सारी और नेवी की शिप्स भी भेज रहे हैं, उनके आसपास डिस्ट्रॉयर्स रहते हैं जो उनकी मर्चेंट शिपिंग को प्रोटेक्ट करते हैं। तो इनके साथ डील करने के लिए, उनसे मुकाबला करने के लिए हम एक एक यू-बोट को नहीं भेजेंगे, हम भेजेंगे एक पूरा यू-बोट का जत्था, एक ग्रुप। इसमें होता यह था कि मान लीजिए कि आप जर्मनी के कमांडर हैं एक सबमरीन के, और आपको पता चला कि सामने से कॉन्वॉय आ रहा है, तो आप क्या करोगे, आपने अपना रेडियो लिया और आपने आसपास जितनी भी सबमरीन दूर दूर तक हैं उनको सबको रेडियो कर दिया कि मैंने एक कॉन्वॉय देख लिया है, अब हमको यहाँ पे अटैक करना है। तो जितने भी आसपास के एरिया में सबमरीन्स होंगी, यू बोट्स, वो सारी एक साथ आ जाएंगी, एक पैक बना लेंगी और अब वो कॉन्वॉय पे एक साथ हमला करेंगी। ये जो वुल्फ पैक टेक्निक थी, इसका स्टार्टिंग में जबरदस्त रिजल्ट निकला और इसका सबसे बड़ा क्रेडिट जाता है कार्ल डोनिट्स को। तो एक्चुअली हुआ यह था कि जब World War II शुरू होने के पहले कार्ल डोनिट्स चाहता था कि हमको, जैसे World War वन में ये कॉन्वॉय लेके आ गए थे, तो कॉन्वॉय से निपटने के लिए हमको वुल्फ पैक चाहिए। बट ये स्ट्रेटेजी इतनी अच्छी तो थी, बट इसमें एक प्रॉब्लम क्या थी कार्ल डोनिट्स के सामने कि उसके पास इतनी सबमरीन्स ही नहीं थी। डोनिट्स ये कह रहा था कि मुझे 300 सबमरीन आप दे दोगे ना अगर, तो मैं अटलांटिक में पूरी तरह ये ब्रिटिश नेवी को एकदम मुट्ठी में कर लूंगा। बट उस समय सर्विस में सिर्फ पचपन छप्पन सबमरीन्स थी, तो उनको उसको ही यूज करके कुछ जलवा दिखाना था। और वो जानता था कि अगर उसको अपनी यू बोट की जो फ्लीट है उसको बढ़ाना है तो उसको दिखाना होगा कि भाई यू बोट्स इतनी ताकतवर हैं। हिटलर जो था उसका ये मानना था कि अगर हमको Second World War होने से पहले अपनी नेवी को स्ट्रांग बनाना है तो उसको ये था कि मैं अपनी बड़ी बड़ी बैटलशिप्स बनाऊंगा। इसीलिए उसने बिस्मार्क बनाई, एक जबरदस्त ताकतवर जर्मन बैटलशिप, जिसके मैंने एक अलग से वीडियो बनाया कि कैसे उसने सेल किया और कैसे उसको डुबा दिया गया था। बट जर्मनी की ये सोच थी, स्पेशली हिटलर की जो लीडर्स थे, उनका ये मानना था कि हमको सरफेस नेवी को डेवलप करना चाहिए, बड़ी बड़ी शिप्स बनानी चाहिए। यू बोट्स में उनका ध्यान नहीं था। तो कार्ल डोनिट्स ने कहा कि ठीक है, इसको मैं दिखाता हूं कि कितनी ताकत है इसमें। तो अक्टूबर 1939 में, मतलब World War II स्टार्ट सितंबर में हुआ था, और अक्टूबर के महीने में ही एक यू फोर्टी सेवन नाम की एक जर्मनी की यू बोट थी, वो चली गई एक ब्रिटिश बेस पे, नेवल बेस पे, उसका नाम था स्कैपा फ्लो। और वहां पे एक ब्रिटिश पुरानी बैटलशिप थी जिसका नाम था H M S Royal Oak.
ये सबमरीन जाके उनके बेस में जो एंकर थी शिप वहाँ पे, उस बैटल शिप को उन्होंने डुबा दिया और वहाँ से सेफली वापस आ गए ये जर्मनी की यू बोट। जब एचएमएस रॉयल ओक डूबी तो उसमें लगभग 800 से ज़्यादा ब्रिटिश सेलर्स की जान चली गई थी। और जब यू फोर्टी सेवन का कमांडर फाइनली हिटलर से मिला तो हिटलर बहुत खुश हुआ, उसने कॉन्ग्रेचुलेट किया कि क्या भाई तू तो बेस में आके उनको डुबा के आ गया। तो कार्ल डोनिट्स ने एक काम तो कर लिया कि उसने हिटलर को इंप्रेस कर दिया कि हाँ U-boats में ताकत तो है। उसके बाद जब जर्मनी ने 1940 में फ्रांस को हरा दिया तो कार्ल डोनिट्स ने क्या किया, उसने अपना जो सबमरीन का जो बेस था उसको मूव कर, ट्रांसफ़र कर दिया फ्रांस में। और अब फ्रांस के पोर्ट से U-boats निकलती थी और अटलांटिक में जाके एलाइड शिपिंग को डुबाती थी। इसकी वजह से U-boats की रेंज बढ़ गई और वो जाके सीधे अटलांटिक महासागर के बीच में, जहाँ पे एलाइड शिपिंग सबसे ज़्यादा खतरे में होती थी, वहाँ पे जाके ये लोग उन पे हमला करते थे। इस वजह से एक पॉइंट ऐसा आ गया था वॉर में कि U-boats की रेंज इतनी बढ़ गई थी और उनको कोई रोकने वाला था ही नहीं, क्योंकि ये वुल्फ पैक में अटैक करते थे एक साथ बहुत सारी सबमरीन्स और बहुत सारी शिप्स को डुबा रहे थे और उसके बदले में इनका बहुत कम नुकसान हो रहा था। आप समझिए कि दिसंबर 1940 तक आते आते लगभग पाँच मिलियन टन की शिपिंग डुबा दी थी U-boats ने और लगभग 6000 से ज़्यादा एलाइड सेलर्स अपनी जान गंवा बैठे थे। इसके बदले में U-boats का नुकसान बहुत ही कम हुआ था, तो फुल ऑन सक्सेस एंजॉय कर रही थी U-boats. और इसके साथ ही साथ और बदतर हालत हुई एलाइड शिपिंग की जब जर्मन्स ने एलाइड नेवी की जो कम्युनिकेशन हो रहा था उसको उन्होंने इंटरसेप्ट करना शुरू किया और इनकी जो कोड थी, कोड सिस्टम था, उसको उन्होंने क्रैक कर दिया जर्मन्स ने। तो अब जर्मन्स को एग्जैक्टली पता चल रहा था कि ये एलाइड शिपिंग है, जो एक convoys है, वो कहाँ पे जा रहे हैं, किस समय, किस तारीख पे, किस लोकेशन पे, इनको एग्जैक्टली पता था अब जर्मन्स को। और ये बराबर अपनी वोल्फ पैक को इकट्ठा करते थे और जाके अटैक करते थे। तो एक पॉइंट पे ऐसा लग रहा था कि ये तो कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं एलाइड लोग, ये सारी U-boats, ये जो इनके वोल्फ पैक हैं, ये सारी शिपिंग को तबाह कर दे रहे हैं। तो फुल अपना एक छत्र राज एंजॉय कर रहे थे ये जर्मनी की U-boats. बट इस सब के दौरान क्या एलाइड लोगों ने अपनी शिपिंग को रोका? जी नहीं। वो जानते थे कि जब वो अटलांटिक में उतरते हैं, जब अमेरिका से शिप चलती हैं ब्रिटेन के लिए या कहीं भी ब्रिटिश अंपायर की जो शिप्स हैं, जब वो अटलांटिक में पहुँचती है तो उनको पता है कि वहाँ पे U-boats हैं। फिर भी एलाइड शिपिंग बरकरार थी, लगातार उनकी शिप्स चलती थी, क्योंकि और कोई रास्ता नहीं था। ब्रिटेन एक आइलैंड कंट्री है, चारों तरफ़ वो पानी से घिरा हुआ है। तो अगर उनका जो छोटा सा देश है, अगर उनको बाहर से हेल्प ना मिले तो वो आसानी से खत्म हो जाएँगे। इसीलिए उनके लिए ज़रूरी था कि भाई कितना भी नुकसान हो रहा है, अगर मान लीजिए कि सौ शिप भेज रहे हैं तो कम से कम पचास तो पहुँच रही हैं, चालीस तो पहुँच रही हैं, तो कुछ तो सामान मिल रहा है। इसीलिए लगातार ये जो टू एंड फ्रो था अमेरिका से शिप्स लगातार आ रही थी ब्रिटेन में, बहुत शिप डूब रही थी बट शिप्स आ रही थी। और इसमें एक बहुत और दुख की बात यह भी थी कि जब भी U-boats अटैक करती थी इन शिप्स के ऊपर तो बहुत सारे सेलर्स जब शिप डूबती थी तो सेलर्स पानी में गिरते थे। तो कुछ तो मर जाते थे जल के ही, तेल से आग लगी तो मर जाते थे, बट कुछ जो सेलर्स थे जो बचते थे, उन्होंने लाइफ जैकेट पहना होता था, वो पानी में रहते थे, बट उनको भी बचाया जाता नहीं था, क्योंकि इन कॉन्वॉयज को ये ऑर्डर दिया गया था कि किसी भी कीमत पे, किसी भी रीजन से आपको कॉन्वॉय को रोकना नहीं है। तो सेलर्स हैं, ज़िंदा हैं, पानी में हैं, बट ये शिप्स चली जाती थी आगे और ये वहीं रहते थे। तो बहुत बहुत भारी नुकसान हो रहा था एलाइड शिपिंग को और एलाइड नेवी को। 1942 तक आते आते, उसके मिडिल तक आते आते U-boats हर महीने लगभग 160 एलाइड शिप्स को डिस्ट्रॉय कर रही थी, उनको डुबा रही थी। और ये रेट बहुत ही खतरनाक था एलाइड लोगों के लिए, क्योंकि इतनी तेज़ी से वो शिप बना ही नहीं सकते थे। ये सब देख के हिटलर एकदम प्रसन्न, खुश हो गया वो कार्ल डोनिट्स से, और उसने कहा कि ठीक है। 1943 में उसने कार्ल डोनिट्स को नेवी का चीफ बना दिया। और अब उसके पास पूरी जो उसकी यूबोट की फ्लीट थी उसमें अब कुल मिला के 400 U-boats थी। और उसको था कि अब जो है ना अटलांटिक में मैं ब्रिटेन की जो शिपिंग है उसका गला एकदम घोट दूँगा। और इसी वजह से विंस्टन चर्चिल की रातों की नींद उड़ी हुई थी, क्योंकि उसको लग रहा था कि भाई किसी भी वक्त ना ये हमारी शिप्स को, रॉयल नेवी को पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देंगे और फिर हमको सरेंडर करना पड़ेगा। बट अच्छी बात ये थी विंस्टन चर्चिल के लिए और एलाइड लोगों के लिए कि ये जब सब कुछ अटलांटिक महासागर में सब हो रहा था तो बैकग्राउंड में एलाइड सेलर्स, एलाइड टेक्नीशियंस और एलाइड साइंटिस्ट बहुत कुछ बहुत कुछ कर रहे थे वो लोग। तो एक चीज तो ये कि इसी दौरान ब्रिटिश लोगों ने एक लॉन्ग रेंज रडार बना दिया। ये लॉन्ग रेंज रडार जो थे, इन्होंने इन रडार्स को फिक्स कर दिया अब ब्रिटिश बॉम्बर्स के ऊपर। ऐसे प्लेन्स जो अटलांटिक के ऊपर उड़ रहे हैं और उनको दूर से रडार पे दिख रहा है कि दूर बहुत जर्मनी की U-boats हैं। अभी शिप्स जो उनका कॉन्वॉय है वो तो दूर है, पीछे है, बट ये एयरक्राफ्ट आगे निकल गए, उनको दिखाई पड़ रहा है वहाँ पे बहुत दूर अभी U-boats हैं। तो वहाँ पे जाके लोग क्या करते थे, डेप्थ चार्ज गिराते थे। डेप्थ चार्ज गिरा दिए और इनके ऊपर फायर करते थे। तो क्या होता था ना कि U-boats अभी कॉन्वॉय से बहुत दूर हैं, बट इनके ऊपर जब डेप्थ चार्ज आके ब्लास्ट होता था तो यहाँ पे U-boats डूबने लग गई। तो कॉन्वॉय प्रोटेक्टेड रहा और दूर से ही ये एयरक्राफ्ट डुबा रहे थे अब जर्मनी की U-boats को। उसके साथ साथ फिर उसके बाद एलाइड लोगों ने धीरे धीरे इन लॉन्ग रेंज रडार्स को इंस्टॉल करना शुरू कर दिया डिस्ट्रॉयर्स के ऊपर। मतलब कॉन्वॉयज में ये जो डिस्ट्रॉयर्स थे उनको भी दिखता था कि भी बहुत दूर हैं सबमरीन्स, तो फिर ये लोग जाके आगे बढ़ के उनके ऊपर फायर करते थे। तो हो ये रहा था ना कि जो जो कॉन्वॉय होता है, कॉन्वॉय के चारों तरफ प्रोटेक्टिव कवर होता है, मतलब डिस्ट्रॉयर्स डिस्ट्रॉयर्स हर जगह पे ऐसी शिप्स हैं जो नेवी की हैं, जिनके पास ये ताकत है कि वो सबमरीन से लड़ सकती हैं। बीच में होती हैं वल्नरेबल शिप्स, जिसमें सामान होता है, खाना पीना। आप समझिए कि अमेरिका से ब्रिटेन की तरफ हर चीज जाती थी, चाहे वो खाना पीना हो गया, टूथपेस्ट, सॉक्स, कपड़ा, अनाज, सब कुछ वो भेजते थे, हथियार, सब कुछ।
तो वो सारा जो सामान था वो कॉन्वॉय में बीच में होता था और आसपास होता था प्रोटेक्टिव कवर। और ये सब जो आसपास की शिप्स थी उनको दिखाई पड़ता था कि वो दूर सबमरीन है और वो अटैक करने के लिए तैयारी कर रही है, तो ये लोग फायर करते थे उनके ऊपर और उनको डुबा रहे थे। तो इन इन्वेंशंस की वजह से एलाइड लोगों को बहुत बड़ी मदद मिली U-boats के अगेंस्ट। उसके साथ ही साथ एलाइड लोगों ने एनिग्मा कोड जो था, जिसको पूरी जर्मन नेवी उनकी U-boats इस्तेमाल करती थी, उस कोड को एलाइड लोगों ने क्रैक कर दिया था। और कैसे एलाइड लोगों को ये एक एनिग्मा मशीन मिली थी, उसको चुपके से ला के उन्होंने एलन ट्यूरिंग और उसकी टीम ने मिलकर ये कोड को क्रैक किया। और ये जो सारी जो जो पूरी कहानी है, इसके ऊपर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ये एनिग्मा मशीन को उन्होंने क्रैक कर दिया था और जर्मनी को पता नहीं थी कि उनका कोड क्रैक हो गया है। फिर उनके पास अब लॉन्ग रेंज रडार थे ब्रिटिश लोगों के पास, और साथ ही साथ अब ब्रिटिश लोग क्या कर रहे थे, कॉन्वॉयज में बड़े बड़े अपने एयरक्राफ्ट कैरियर भी भेजते थे वो। तो ये कैरियर्स का फायदा ये था कि जब कॉन्वॉय के साथ आपका कैरियर चल रहा है तो उनके ऊपर प्लेन्स भी हैं। उनको पता चला कि जब वो अटलांटिक के बीच में आ रहे हैं और यहीं पे सबमरीन का अटैक होता है, तो फटाक से उन्होंने अपने एयरक्राफ्ट लॉन्च कर दिए और प्लेन जाते थे, वो उड़ते थे हवा में और देखते थे दूर अभी कुछ किलोमीटर दूर दिखाई पड़ रही है सबमरीन्स। तो फिर से वो टॉर्पीडो ड्रॉप करते थे, डेप्थ चार्जेस ड्रॉप करते थे, और वो तो फिर इतनी हालत हो गई थी वो एक्चुअली ऊपर से आके फायर भी करते थे उनके ऊपर। तो सबमरीन्स बहुत बुरी तरह अब पिट रही थी एलाइड इतने इन्वेंशन से, उनके लॉन्ग रेंज रडार से और उनके डेप्थ चार्जेस से। डोनिट्ज़ को तो ये लग रहा था कि उनकी नेवी में कोई बहुत सीनियर अफसर, कोई गद्दार है जो एग्जैक्टली सारी इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रहा है ब्रिटिश लोगों को, कि कैसे उनको पता चल रहा है कि हमारी सबमरीन्स यहाँ पे है। बट डोनिट्ज़ को बात पता नहीं थी कि ब्रिटिश लोगों ने उनके एनिग्मा कोड को क्रैक कर लिया था और इसी वजह से उनको एग्जैक्टली पता चल रहा था उस कोड को क्रैक करके अपने रडार से कि कहाँ एग्जैक्टली ये U-boats कहाँ पे हैं। एलाइड लोगों के इन इन्वेंशंस की वजह से अब U-boats की हालत खराब हो रही थी और उनका कैजुअलिटी रेट हो गया था 75%। और उस सारे बैटल में एक ऐसी लड़ाई थी जिसमें कार्ल डोनिट्ज़ का जो सबसे छोटा बेटा था ना, वो मारा गया। तो इस बात से कार्ल डोनिट्ज़ को खुद पर्सनली बहुत धक्का लगा और उसने सोचा कि अभी हमको ये लड़ाई कंटिन्यू नहीं करनी चाहिए क्योंकि हम बहुत बुरी तरह हार रहे हैं। तो उसने U-boats को वहां से विड्रॉ कर लिया। जब डोनिट्ज़ ने आके हिटलर से बात की कि हमारी सबमरीन्स बहुत तेजी से डूब रही हैं और कुछ तो गड़बड़ है यहाँ पे, हमको अभी अपनी सबमरीन्स को डिप्लॉय नहीं करना चाहिए, तो हिटलर ने कहा अरे क्या बात कर रहा है यार तू, इस सबमरीन्स की वजह से हमको कितना एडवांटेज मिला है, किसी भी कीमत पे हम सबमरीन्स वहां से हटाएंगे नहीं, लगातार तुम एलाइड लोगों के ऊपर अटैक करते रहो। डोनिट्ज़ ने उसे समझाया कि अब हमारी सबमरीन्स बहुत तेजी से डूब रही हैं, हमको अपनी स्ट्रैटेजी में बदलना पड़ेगा, मुझे एयरफोर्स की जरूरत है, क्योंकि एलाइड लोगों के पास उनकी जो एयरफोर्स थी वो तो उनकी हेल्प कर रही थी, बट जर्मन्स की जो एयरफोर्स थी, लुफ्टवाफे थी, वो उनको हेल्प नहीं कर पा रही थी अब, क्योंकि 1943 तक आते आते ईस्टर्न फ्रंट पे जर्मनी की एयरफोर्स पूरी तरह लगी हुई थी। तो अब जर्मनी की लुफ्टवाफे, उनकी एयरफोर्स यहां उनकी मदद नहीं कर रही थी और ये बात हिटलर समझ नहीं रहा था। उसको पता कि कुछ भी हो U-boats का जो अटैक है वो रुकना नहीं चाहिए। तो 1943 में ही ऑटम में वापस कार्ल डोनिट्ज़ ने बोला कि चलो ठीक है, अगर हिटलर की ही मर्जी है तो उसने डिप्लॉय किया वापस अपनी U-boats को। और इस बार और बदतर हालत हुई U-boats की। आप समझिए कि हर बार ये हालत हो गई थी जब जब ये जो वुल्फ पैक्स थे वो जब अटैक करते थे कॉन्वॉयज के ऊपर तो एक एलाइड शिप को डुबाने के लिए एक सबमरीन डूब रही थी। इतनी बुरी हालत हो गई थी। और कार्ल डोनिट्स इस बात को अच्छे से जानता था कि जिस स्पीड पे हमारी U-boats डूब रही हैं, उस स्पीड पे दूर दूर तक भी हम U-boats को वापस बना नहीं सकते, हम नई U-boats खड़ी नहीं कर सकते। और दूसरी तरफ़ एलाइड शिपिंग एकदम मज़बूत होती जा रही थी। अमेरिका भर भर के भर भर के शिप्स बनाया जा रहा था और उनको डिप्लॉय कर रहा था। तो डोनिट्स समझ गया कि इस लड़ाई को अब जीत नहीं सकते। तो वापस कार्ल डोनिट्स ने अपनी U-boats को यहाँ से विड्रॉ किया और इस बार जो उसने रिट्रीट किया था, ये परमानेंट था। डोनिट्स इस बात को अब समझ गया था कि अटलांटिक में और पूरे बैटल ऑफ़ अटलांटिक में एलाइड लोगों की जीत हो चुकी है। हालाँकि जो अटलांटिक की लड़ाई अभी भी खत्म नहीं हुई थी, क्योंकि फिर भी कुछ सबमरीन्स थी जो वहाँ पे एक्टिव थी और 1945 में कुछ नई टाइप की सबमरीन्स भी आई, बट तब तक बहुत लेट हो चुका था और Allies ऑलमोस्ट लड़ाई को जीत चुके थे। तो इस पूरी लड़ाई में 100 से ज़्यादा कॉन्वॉय बैटल्स हुए थे जब कॉन्वॉय जा रहे थे और सबमरीन के ऊपर अटैक किया था। और इसमें एलाइड की मर्चेंट नेवी की लगभग छत्तीस हज़ार सेलर्स की जान गई थी और उनकी नेवी की लगभग पैंतीस हज़ार। उसके सामने जर्मन नेवी ने लगभग तीस हज़ार सेलर्स को गवाया था। एलाइड लोगों ने लगभग तीन हज़ार शिप्स को गवाया और उनके सामने जर्मनी ने लगभग सात सौ तिरासी U-boats को गवा दिया था इस लड़ाई में। बैटल ऑफ़ अटलांटिक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट था और देखिए मैंने कितना शॉर्ट में बताया आपको, बट क्योंकि ये इतने सालों तक चला था तो 1939, 40, 41 ऐसे करते करते समय तक चला था। तो ये अपने आप में एक बहुत ही कमाल का एक बहुत कमाल की इसकी कहानी है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं बैटल ऑफ़ अटलांटिक के ऊपर एक छोटी सी मिनी सीरीज़ बनाऊँ जिसमें चार पाँच एपिसोड्स होंगे और मैं उसमें पूरा कवर करूँगा 1939 में क्या हुआ, 40 में क्या हुआ, कैसे इन्होंने convoys इंट्रोड्यूस किए, तो उसके जवाब में इन्होंने U-boats वुल्फ पैक इंट्रोड्यूस किया, तो उसके जवाब में इन्होंने लॉन्ग रेंज रडार इंट्रोड्यूस किए, तो उसके जवाब में उन्होंने नई टाइप की सबमरीन इंट्रोड्यूस की। तो ये बहुत कुछ हुआ था अटलांटिक की बैटल में, जो इस वीडियो में मैंने आपको बहुत शॉर्ट में बताया। बट ये मेरी सीरीज़ का एपिसोड 60 था। इसका जो नेक्स्ट एपिसोड है एपिसोड 61, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।